पादर की डेथ हो जाने के बात, मदर बच्चों को अपने पैरेंट्स की हाव पर लेकर जाती है, कुछ रिजन्स की वज़े से बच्चों को घर में छुपकर रहना पड़ता है, यहाँ से एक बहुत ही अजीब तरीके से स्टोरी अनफोल्ड होती है, हेलो फ्रेंट्स, आज म हमारी कैरेक्टर कैथरीन ही हमसे बात कर रहीती, वो कहती है कि लाइफ मे कब क्या टर्न आजाए, इसके बारे में आप बता नहीं सकते हैं, पहले तो हमारी लाएफ बहुती पर्फेक्ट थी, पर उसके बाद बहुती डेंजरस से टर्न आए, अब ये सब क्या था? यहाँ ह अपने काम से ज़रा दूर रहते थे आज जो घर पर आये तुने देखका सब लोग बहुत ही एक्साइटेड थे फादर ने भी सब के लिए गिफ लाया था मदर के लिए उन्होंने एक बहुत ही एक्सपेंसियो निकलेस लाया है इसके बाद वो बच्चों के साथ गार्डन मे खेल रहे थे कैथरिन अपने फादर से बात करती है कहती कि आप इतना जादा दूर मत जाया करी है वो ने मिस करती है घर में सब लोग बीजी होते हैं और उस पर कोई भी धार नहीं दे पाता वो और कुछ बता बाती इससे पहले कोरिन अच्छी दरीगे से तयार होकर बाहर जागी वो एक्साइटेट थी क्योंकि फादर को प्रमोशन मिल गया है अब वो और भी जादा बीजी हो जाएंगे इस बात से गैधरिन को बहुत बुरा लगा वो अपसेट होकर अपने रूम में चली गई फादर उसे मनाने के लिए उसके पास आये एक बहुत ये एक्सप रण हो चुका था और उनकी टेथ हो जाती है सब लोगों को बहुत शौक लगा ट्विंस को तो अपने फादर की बहुत जादे याद आती थी कोरिन बहुत जादा डिस्टब होने लगके उसके पास पैसे भी नहीं थे कैथरिन ने पूछा क्या हम ठीक रहेंगे कोरिन गहत बहुत सारे लेटर्स लिख कर इन्हें पोस्ट कर दिया थोड़े दिनों बात को लेटर का रिपला आता है उसने फिर अपने सब बच्चे को कहा कि अब हम जाकर मेरे पैरंट्स के हां रहने वाले बच्चे शौक है क्योंकि उन्हें कोरिन के पैरंट्स के बारे में पता ही नहीं था कोरी ने का मैंने मेरे पैरंट्स के मर्जी के खिलाब शादी की थी तो इसी वज़े से वो हम पर बहुत गुस्सा थे अब फिर से उनके पास जाकर माफी माग लेगी सबको मना लेगी बच्चे ज़रा कन्फियूस थे क्योंकि यहां की पूरी लाइफ छोड़कर उन की ले लेगी इसके बाद कोरीन की सीटी में पहुँचे वहाँ पर उन्हें लेने के लिए कोई भी आया नहीं था वैसे ही रात में बहुत टाइम तब वॉक करते करते हैं वो कोरीन के घर पर आ गये कोरीन की मदर दरवाजा खोलती है इसका नाम था ओलिविया ओलिविया न पादर उन्हें देख ना पाया बच्चे घर में हैं ये एक सिक्रेट था कोरीन अपने फादर को कुछ भी पताना नहीं चाहती थी अगर फादर ने पहले उसे माफ कर दिया इसके बाद उन्हें पता सकती है कोरीन ने समझा दिया कि मैरे फादर बहुत ही ओल्ड है वो कभी मर सकते हैं एक बार उन्हें अगर मुझे फिर से एक्सेप्ट कर लिया फिर हम मिलिनियर बन जाएगे हमें इस तरीके से रहने की जरूरत नहीं पड़ेगी कोरीन ने कहा कि मैं दिन बर यहाँ पर नहीं रह सकती वो बीच बीच में उन्हें मिलने के लिए आती रहेगी अग कभी भी लड़का और लड़की एक साथ नहीं जाएंगे अलिविया ने कहा कि अगर तुम्हारे ग्रैंट फादर को पता चला तुम लोग यहाँ पर रह रहे हो तो बहुत ही बुरा होगा बच्चे फिर उपर एटिक देखने के लिए क्वीन्स कोई जगा खेलने के लिए अच्छे ही नहीं लगती है पर इनके पास कोई पी आप्शन नहीं था इसे ज़रा इंटरस्टिंग बनाने के लिए कैथरिन और क्रिस्टोफर ने उनके लिए जुला बना दिया रात में कोरिन सबसे मिलने के लिए आए क्वीन्स उसे कहते हैं हमें यहाँ पर नहीं रहना बहुत ही बोर हो रहे थे उन्हें घर पर जाना था कोरिन उन्हें समझाती है कि तुम्हें कैथरिन और क्रिस्टोफर का सब कुछ चीज़े सुननी चाहिए ट्विन्स मानते नहीं और हल्ला करने लग गये तब ही ऑलिविया आगे उसने जोल से एक ट्विन को मारा कहा कि इस सब चीज़ी हाँ पर चलेगी उसने कोरिन को अपना शर्ट निकालने के लिए कहा इतने सालों बात कोरिन वापस आये तो इस वज़े से ऑलिविया ने कोरिन को बहुत मारा था बच्चे भी ये देखकर डर जाते हैं ऑलिविया ने कहा कि तुम सब बच्चे एक डेविल की स सब्चे दोश्त थी हमेशा मेरी मदर मेरे फादर को मेरे खिलाब बहुत ही अलग-ढलब चीज़े पताय करते थी स्लोली-सलोली मेरे फादर भी काम में बीजी हो गए थै तो इस वज़े से मैं घर में अकीली पढ़ गें तबही मेरे फादर का हाप ब्रदर हमारे पास रहन गई थी फादर ने भी कोरिन को उनके विल से निकाल लिया था उलिविया ने कोरिन को कहा था कि अगर तुमारे बच्चे हुए तो अबनॉर्मल होंगे पर इसा कुछ भी नहीं हुआ इसके बाद नेक सिन में हम देखते हैं ट्विन्स के लिए क्रिस्टोफर गार्डन पेंट कर रहा था उलिविया ने कैथरिन से पुछा कि उपर चल कह रहा है कैथरिन कहती है कि क्रिस्टोफर पेंट कर रहा है वो एक बहुत ही अच्छा पेंटर है उलिवया पुछती है कभी उसने तुम्हारी पेंटिंग में आई है क्या तुम्हें कबड़े निकालने के लिए उ वो आने के बाद कहती है कि मुझे पूरा डाइम मेरे फादर के साथ ही बिताना पड़ा वो सेलिंग गई थी उनके साथ पिकनिक पर गई थी ये बात कैथरिन को अच्छी नहीं लगती उसने कहा एक मंद हो गया तुम हमें देखने के लिए आई ही नहीं तुम्हें जल्दी अपने फादर को मनाना चाहिए हमें भी बाहर जाना है हम इतने भी बुरे नहीं कि वो आपने खुद के ग्रैंट चिल्डरन को एकसेप्ट ना करे कोरिन अब उन्हें सच बदाती है कहती कि मेरे फादर ने मुझे माफ किया पर एकी कंडिशन पर कि मुझे कोई भी बच्चे नहीं और वो उन्हें बच्चों के बारे में नहीं बता सकती फादर बुड़े है तो उनके मरने का इंतजार इन्हें करना पड़ेगा कैथरीन अफसेट थी पर क्रिस्टोवर उसे समझाता है कि जल्द से ये टाइम भी गुजर जाएगा उनकी ट्विन्सेस्टर उनके पास आई और कहा कि कोरी मिल नहीं रहा वो हाड़ेंसी खेलते हुए एक बॉक्स में बन हो गया था इसे जल्दी से जाकर ये खोलते तो अनकॉंशेस हो चुका है कैथरीन ने उसे होड वाटर में बहुत हीट किया उसके बहुत अच्छे से खैल रखती है इन्हें हेल्प करने के लिए कोई आया भी नहीं था इसके बाद और भी टाइम गुजर जाता है अब डारेक्टली क्रिस्मस आ चुका था कैथरीन जरा पॉजिट्वली कहती है कि हमें ऑलिविया के लिए गिफ्ट बनाना चाहिए ये गिफ्ट बनाने के बाद ऑलिविया सिर्व इसे देख लेती है और वेसे फेक कर चली गई कोरिन जब इने मिलने के लिए आई तब बहुत सारे गिफ्ट लेकर आई बच्चे बाहर की दुनिया मिस करते थे तो उनके लेक टिवी भी लेकर आती है उसने कैथरीन के लेक बहुत ही ब्यूटिफुल सा ड्रेस लाय हुआ था कैथरीन ने कहा कि ड्रेस बहन कर हम जाएंगे कहा हमेशा ऐसे हाइड होकर नहीं रह सकते है आज घर में क्रिस्मस की पार्टी थी तो कैथरीन और किस्टोफर दोनों आने की जित करते है कोरिन भी इसके लिए मान गई उन्हें पार्टी में लेकर गई पर उपर के लिकर कैबिनेट में उन्हें बन करकर रखती है जहां से उस सिर्फ पार्टी देख सके एक बॉटल लेने के लिए ओलिवया उपर आई थी पर वो निकालती नहीं वो बच्चों को पकड़ी लेती है पार्टी में फर्स टाइम हम कोरिन के फादर को देखते है वो बहुत ही बुड़े थै कोरिन के फिर से फैमिली में आने से उन्हें बहुत अच्छा लगा था उसे एक बहुत एक्सपेंस उन्हें एकलिस गिफ करते है पार्टी के बाद जब बच्चे हाँ से जा रहे थे तो कोरिन को एक आदमी के साथ हो देखते है उसे कह रहा था कि हमारी लाइफ एक साथ स्टार्ट करने के लिए में रूख नहीं सकता उसे कही दूर लेकर जाना चाहता था कैथरीन को एबाद अजीब लगी पर क्रिस्टोफर कह था है मदर अब अमीर होने वाली है उसके पीछे तो बहुत लोग होंगे कैथरीन अब में रूम में चली गई पर क्रिस्टोफर आसपास घुमता रहता है जब कोरिन को एबाद पता चली तो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है केस्टोफर के आने के बाद उसने उसे जोसे स्लैप किया अगली सुबह उने सौरी बोलने के लिए आई केस्टोफर ने पूछा क्यों आदमी तुम्हारे साथ कौन था कुरिन कहती को मेरे फादर का लोयर है हमें उसकी जरूरत है हमें मेरी मंजिल के बहुत करीब हूँ उसे बहुत बुरा लगा कि उसने कल ये सब किया था वो गहती कि हम इस तरीके से नहीं रह सकते अगर हमारे पास पैसे नहीं तो क्या हुआ हम कहीं भी एड़िस कर लेंगे बच्चे सुनकर उसे कहने लग गए कि हम यहाँ पर रह सकते हैं ज्यादा वरी मत करो एक्च्वल में कोरिन उन्हें मैनोपलेट करने लग गई थी वो खुद इतनी लाल जी है तो कभी भी इस सब छोड़ कर नहीं जा सकती है एक दिन उपर क्रिस्टोफर लड़कियों की मैगजिन्स देख रहा था कैथरिन जब यह उसे पूछती है तो छुपा लेता है इसके बारे में कैथरिन ने कोरिन से पूछा कोरिन ने कहा कि अब तुम लोग बड़े हो रहे हो तो यह अलग-अलग चेंज़ेस तो आने ही वाले है वो कैथरिन के लेक ड्रेस लेकर आती है जब यह ड्रेस कैथरिन पहन रही थी तो क्रिस्टोफर उसे देख लेता है यह ज़र आकवर था तो भी ऑलिविया यहाँ पर आ गए उसे लगता है कि इन दोनों में कुछ चल रहा था औलिवया घुसा होगर कोरीन को पनीश करना चाहती थी उसके हेल्स कट करकर पर क्रिस्टोफर उसे मना करता है रात में ऑलिवया ने कैथरिन के सरपर टार लगा दिया सूबा उने पर इसे निकालने के लिए वो बहुत ट्राय करते है पर निकालने पाते है कैथरिन क्रिस्टोफर ऐसे गयती है कि तुम्हारी कोई भी गल्ती नहीं थी तुम सिर्फ मुझे देख रहे थे कैथरिन ने कहा कि तुम मेरे बहुत पास हो मैं हमेशा लड़कियों के बारे में ही सोचता रहता हूँ बसे लगता है कि कैथरिन बहुत ही ब्यूटिफुल है पर वो इस तरीके से सोचना नहीं चाहता कैथरिन के हैर से टार निकालने का कोई भी वे नहीं था तो उसने उसके सारे हैर सकट कर दिया एक दिन कैथरिन जब डान्स पैक्टिस कर रही थी तो क्रिस्टफर और वो मस्ती करने लग गया ये गलत है ये रेलाइस करकर एक दूसरे से दूर हो जाते है आज कल ट्विन्स बाहर जाने का नाम भी नहीं लेते थे उन्होंने उन्हें खिलके में आकर बाहर जाने के लिए कहा पर फिर भी वो मानते नहीं एक दो साल ये सब यही पर रहे है कैथरिन और क्रिस्टफर को भी बाहर जाना था तो रात में एक रसी की मदद से नीचे उतर जाते है एक ब्यूटिफुल से लेक के पास आए ये वंडर करते हैं क्या कोरिन उनके लिए कुछ करेगी वो उस पर अब ट्रस नहीं करते हैं कोरिन बच्चों से मिलने के लिए आई पर डारे लिए 4-5 मंद के बाद वो बच्चों से कहती है कि मेरी शादी हो गई है वो हनिमून पर थी इसी वज़े से उनसे मिलने के लिए नहीं आ पाई क्रिस्टोफर कहता है कि ऐसा अब नहीं चलेगा दो साल हो गए हम यही पर बड़े हो रहे हैं वो इस तरीके से अब यहाँ पर नहीं रह सकते कैथरिन ने कोरिन से पूछा कि तुमारे हस्बन को हमारे बारे में पता भी है कैथरिन कुछ भी नहीं बोली और यहाँ से और चली गई ऑलिविया के हाँ तो कोरिन उनके लिए स्वीट्स भेज देती है डोनर्स देखकर सब लोग बहुत खुश हो गए थे कैथरिन ने क्रिस्टोफर से कहा अब हम यहाँ से निकल जाना चाहिए हमें बाद में कितने भी पैसे मिले पर हम इस तरीके से नहीं जी सकते है क्रिस्टोफर ने कहा कि हमें निकलने के लिए थोड़े पैसो की जरुवत पड़ेगी वो विंडो के पास खड़ा था तो आलिया उस पर बहुत चिलाती है वो से कभी भी उसके नाम से नहीं पुकारती तो क्रिस्टोफर कहता है मेरा मेरे फादर की तरह क्रिस्टोफर नाम है इस बात पर ओलिविया और भी ज़्यादा गुस्सा होगी उसे कोडे से बहुत मारती है कैथरियन ने क्रिस्टोफर की जखम देखी और यह दोनों किस कर लेते हैं अगली दीने दोनों करीब थे और ओलीविया के, वो कहती कि तुम दोनों कर क्या रहे हो। क्रिस्टोफवर रोते-रोते ओलीविया के पैर में गिर गया। कहता है कि मुझसे बहुत बड़ी भूल हुई है। प्लीज मुझे माफ कर दो। आलिविया गौड पर बहुत बिलीव करती थी उसने कहा तुम्हें गौड ही माफ कर सकता है। आलिविया के जाने के बाद कैथरेन बहुत ही confused होगे। क्रिस्टोफर से बुछ थी कि तुम्हें ये सब कर क्या रहे थे। क्रिस्टोफर हसने लग गया उसने ओलिविया के कीश की कौपी बनाई थी अब वो जब चाहे यहां से निकल सकते हैं। अब हर रोज राद में जाकर घर से थोड़े-थोड़े पैसे निकालने लग गये। ऐसे थोड़े थोड़े पैसे चुराते हुए इन्हें बहुत टाइम लग सकता था पर इनके बास कोई option नहीं था एक राज जब ये ऐसे ही निकले हुए थे तो कोरिन का हस्बन ट्रंग होकर सोया हुआ था कैथरीन उसके बास के वो curious थी तो उसे kiss कर लेती है इसके बाद वो रूम में आके बाहर क्रिस्टोफर फेंस को देख रहा था ये अभी अभी बनवाई कही थी और इस पर electric का शौक पर लगवा रहे थे इस electricity को बन करने का switch उसने ढून लिया घर में आकर हो देखता है तो कोरिन और इसका husband बात कर रहा था उसका husband कहता है कि मुझे एक सपना आ क्रिस्टोफर समझ गया कि ती उस पर बहुत ज़्यादा गुसा हो जाता है गुसे में एक दुसरे के साथ intimate हो गया क्रिस्टोफर से जहती है कि अगर तुम चाहो तो हम ये सब चीज़े बन कर सकते हैं क्रिस्टोफर ने कहा कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं एक दिन उन्होंने कोरिन से कही पर फिर भी उसे हस्पिटल ले जाने के लिए मना कर रही थी कैथरीन उसे बहुत भला बुरा गयती है तो इसके बाद ऑलिवया ट्वीन को हस्पिटल में लेकर गई अगली दिन ऑलिवया इनके पास आई कहती कि तुम्हारा ट्वीन ब्रदर बहुत ह sağ快 दो किर लेकर यहां से भाग जाएंगे यही चोरी करते हुते हुई मेड की बात उन्हें ने सुने यहां यहाँ कि मेड भी चोरी कर रहे थे हैं वो कहते हैं कि कोरिन के फादर की मर जाने के पाद अब वो स्लोली स्लोली सब मेड को निकाल रहे हैं हम खुद का जितना फा के बार में नहीं बताय था उसका प्लान था बच्चों को हमेशा एटिक में ही रखेगी क्रिस्टोफर जब उपर आय तो उसकी छोटी सिस्टर की हालत जरह खराब थी छोटी सिस्टर ने अपना डोनट एक माउस को खिलाय था और माउस की देथ हो गए इसका मतलब है जो डोन कर देता है और सब लोगों को एटिक में जाने के लिए कहा उन्हें पता था कि ऑलिविया को एटिक में जाने से डर लगता है वो भी उसे घसिटते घसिटते वही पर लिकर गया वो डोर बन कर देता है और यह सब खिड़की से बाहर निकर गया ऑलिविया वहां से नहीं जा प कर देता है और यह सब यहां से भाग गए कैथरिन हम से कहती है अब हम उस प्लेस पर कभी भी नहीं जाएंगे पर हमारी मुलाकात फिर से हमारी मदर से हो सकती है मुझ में और क्रिस्टोफर की बीच में जो भी है इस वज़े से कोरिन को हमेशा शेम में जीना पड़ेगा यही उसके लिए सज़ा होगी क्रिस्टोफर के साथ हो न यह कैथरिन का अपने मदर से लिया गया हुआ एक बदला था इसी के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज असे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारी मूवी लेकर आते रहता हुआ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दोने मत भूलेएगा फिर से मिलेंगे और एक निम दोलेगे